आज एक बार फिर Karmachari Mahasangh मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन देने जा रहा है, जो सितंबर में जो वेतन समग्र थी वो लागू होनी थी, लेकिन वो लागू नहीं हो पाई है अभी तक। उसी को लेकर आज Karmachari Mahasangh मुख्यमंत्री के नाम कलेक्टर को ज्ञापन देने जा रहा है। उसी की अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ है गजेंद्र सिंह साठोनी से जानेंगे आखिर क्या मांगे हैं और क्या आज ज्ञापन ये देने जा रहे हैं, उसमें क्या क्या प्रमुख चीजें।
आज हमारा Karmachari Mahasangh एकीकृत का जो आह्वान है, जिसमें राजस्थान की सरकार ने जो जुलाई के बजट था उसमें कर्मचारियों की जो वेतन विसंगति परीक्षण समिति की रिपोर्ट जो पिछली सरकार के वक्त आ चुकी थी, परंतु अभी तक सार्वजनिक नहीं की गई और बजट में घोषणा की गई थी कि इसको लागू किया जाएगा, तो 1 सितंबर से लागू किया जाएगा। अभी 20 तारीख होगी, अभी तक कोई सरकार के अंदर कोई इस बारे में कहीं कोई चर्चा नहीं है। और मैं समझता हूँ राजस्थान के कर्मचारी इस बात से उद्वेलित है कि मुख्यमंत्री की घोषणा के बावजूद 1 सितंबर से ये जो है न सार्वजनिक की गई न लागू की गई। दूसरा, हमारा जो ओपीएस दिया गया है केंद्र सरकार ने, जो एनपीएस का यूपीएस है, राजस्थान की सरकार ने ओपीएस दे रखा है। इसके बारे में हम जब सरकार आई तब से हम ये मांग करते आ रहे हैं कि ओपीएस की स्थिति स्पष्ट करें। राजस्थान का कर्मचारी ओपीएस की पेंशन है, इसके साथ छेड़छाड़ बर्दाश्त नहीं करेगा। और तीसरा, जो कर्मचारी हमारे कर्मचारी साथी है जिनको आरजीएचएस लागू है, और उस आरजीएचएस में कर्मचारियों के साथ इतना बड़ा छलावा हो रहा है इस समय। प्राइवेट हॉस्पिटलों को सरकार ने जो दे दिया, लिस्ट दे दी, परंतु जब कर्मचारी वहां जाते हैं आरजीएचएस की लेके, तो बीच में उसे जो कई ऐसी बीमारियां हैं जिनका इलाज नहीं हो रहा, दूसरा कई दवाइयां ऐसी हैं जो मिल नहीं रही, और मेडिकल स्टोर हो चाहे हॉस्पिटल्स हो, वो हमें ये कह के बाहर कर दिया जाता है कि सरकार से हमारे को पैसे नहीं मिले। तो मैं राज्य सरकार से मांग करता हूं कि सरकार के कर्मचारियों की जो भी मांगें और जो सुविधाएं दी हुई है उन्हें यथावत रखा जाए, और हमारी जो मांगे हैं, हमारा 20 सूत्रीय मांग पत्र आज प्रदेश व्यापी जिला हेडक्वार्टर पे एक मुख्यमंत्री के नाम से कलेक्टर को ज्ञापन दिया जाएगा, और उस ज्ञापन के माध्यम से सरकार को ये जो आज हमने ज्ञापन दिवस मनाया है, निश्चित मानिए राजस्थान की सरकार ने समय रहते द्विपक्षीय वार्ता के तहत हमारा समाधान नहीं किया गया तो राजस्थान का कर्मचारी जो स्थिति सरकार की चल रही है उस स्थिति को और बिगड़ सकती है। इसलिए कर्मचारियों से द्विपक्षीय वार्ताएं करें, वार्ता करके हमारी मांगों का निस्तारण करें। क्योंकि पिछली बार हमारी पिछली सरकार से भी हमने वहाँ था जो हमारा द्वितीय मंत्रालय कर्मचारियों का ले लीजिए, द्वितीय पदोन्नति बयालीस सौ है और संस्थापन के छः हज़ार छियासठ सौ किए थे, वो आज तक लागू नहीं हुए। आरएसएलडीसी के लिए मुख्यमंत्री ने बजट की घोषणा, राजस्थान या हिंदुस्तान में हमारे लोकतंत्र में बजट और विधानसभा में जो प्रस्ताव रखे जाते हैं उस प्रस्ताव को एक हमारा दस्तावेज होता है और उस दस्तावेज को आज आरएसएलडीसी के लिए गठन करने के लिए आ, सरकार आ, कोई विचार नहीं कर रही, ना संविदा कर्मचारी जिनको सीएसआर में नहीं ले रही, जबकि पिछली सरकार ने कहा हमने एक लाख दस हजार को लिया। आज तक मैं आपको बता दूं, आपके माध्यम से सरकार से कहना चाहता हूं, ज़्यादा से ज़्यादा बीस या पच्चीस हजार संविदा कर्मचारी है जिनको नियुक्ति दी गई। और अन्य जो हमारी मांगे हैं, वर्कचार्ज कर्मचारी है उनकी मांगे हैं, पदोन्नतियां हैं जो सरकार बार बार आदेश जारी कर रही है, उसके बावजूद भी ना डीपीसी हो रही है, ना समय पे पदोन्नतियां हो रही है। तो इन मांगों को लेके और जयपुर जो ग्रामीण क्षेत्र के कर्मचारी है उन्हें पारितोषिक के लिए दस प्रतिशत हमारा जो ग्रामीण भत्ता है वो देना है। और जो हमारी नौ अठारह सत्ताईस के स्थान पे पिछले 2018 में हमारा समझौता हुआ था, जिसमें आठ सोलह चौबीस बत्तीस देने की सरकार ने सहमति हुई थी, किसी कारणवश वो लागू नहीं हुई। तो हम सरकार से मांग करते हैं जो भी हमारा महासंघ का मांग पत्र है उसमें द्विपक्षीय वार्ताएं करें। हम मानते हैं कि पाँच साल की सरकार है, परंतु कर्मचारियों के साथ सौहार्दपूर्ण वातावरण में बातचीत करें, द्विपक्षीय वार्ता से समस्या का समाधान होगा। हम ये नहीं है कि हम लड़ने के लिए आए, हम हमारी मांगों के लिए संघर्ष कर रहे हैं और संघर्ष करके सरकार से चाहते हैं कि द्विपक्षीय वार्ता से समस्या का समाधान करें।
सर, ये एक तारीख को ये विसंगतियां होनी थी दूर, एक तारीख से लागू होनी थी, लेकिन आज बीस तारीख हो गई है। अगर अभी भी आगे नहीं होती है तो इसके अलावा क्या रणनीति आगे रहेगी कि इनको लागू?
निश्चित तौर पे राजस्थान की सरकार ने, वसुंधरा जी ने सामंत कमेटी का गठन किया, सामंत कमेटी ने अपनी रिपोर्ट पेश की और दूसरे ही दिन हमने जब सार्वजनिक करने की बात कही गई तो दूसरे ही दिन खेमराज कमेटी की रिपोर्ट, वो कमेटी जो वेतन परीक्षण समिति की रिपोर्ट वो कमेटी बना दी, वेतन विसंगति परीक्षण समिति, तो उसने भी अपनी रिपोर्ट पेश कर दी। उसके बावजूद भी राजस्थान की सरकार ने अभी तक उसको सार्वजनिक नहीं किया गया। हाँ, ये है कि मैं धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने ये घोषणा की कि एक सितंबर से लागू की जाएगी, परंतु आज बीस सितंबर हो गई और बीस सितंबर तक अभी भी सरकार से ना तो हम कर्मचारी संगठनों से कोई बातचीत की गई कि कारण क्या है, किस वजह से लागू नहीं की गई, ना सार्वजनिक की गई। तो हम सरकार से मांग करते हैं कि इसको सार्वजनिक किया जाए और इस सार्वजनिक करके जो कर्मचारी के हितार्थ जो कमेटी की रिपोर्ट है उसको लागू किया जाए। और जो आरजीएचएस की सुविधाएं हैं, अभी आप देख रहे हैं कई बार सरकार की ओर से कभी कोई से अकर्मणीय काम चोर के आरोप लगाए जा रहे हैं। मैंने सरकार मुख्यमंत्री जी से हमारी वार्ता हुई थी बजट से पूर्व, हमने कहा था कि राजस्थान का कर्मचारी है जो जनता के सामने आपकी कल्याणकारी योजनाओं को जनता तक पहुंचाता है और कर्मचारी किसी भी पार्टी का नहीं है, कर्मचारी सरकार जो भी उसका अभिन्न अंग है और सरकार की योजनाओं को ग्रामीण क्षेत्र तक पहुंचाने के लिए कर्मचारी प्रतिबद्ध है। परंतु कर्मचारियों की मांगों को लेके सरकार को भी कृतज्ञ रहना चाहिए और सरकार को कर्मचारियों से सौहार्द वातावरण में और कर्मचारियों के चेहरे पे खुशी रहे, जिससे कर्मचारी सरकार की जो भी योजनाएं जनता तक पहुंचाने के लिए हमेशा तैयार हैं।
निश्चित तौर पे आज हमारा जो प्रदेशव्यापी कलेक्टर के माध्यम से मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन है और आने वाले समय में हम <coughs> प्रदेश में जितने भी हमारे संभाग मुख्यालय वहाँ पे हम प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सरकार को आगाह करेंगे कि जल्दी से जल्दी कर्मचारियों की मांगों का निस्तारण करें, नहीं तो संभाग के बाद में हमारा दूसरा चरण होगा, हम जिला स्तर पे धरने प्रदर्शन करेंगे और राजस्थान के राजधानी जयपुर में एक बड़ा प्रदर्शन करने के लिए हम तैयारी कर रहे हैं।
तो ये थे गजेंद्र सिंह राठौर जो बोल रहे थे, कर्मचारी महासंघ की के अध्यक्ष हैं, वो कह रहे थे कि अगर सरकार इनकी मांगे नहीं मानती है तो एक विशाल धरना प्रदर्शन, एक विशाल आंदोलन की चेतावनी सरकार को दे रहे हैं। कैमरा पर्सन रमाकांत के साथ मैं अभिषेक, जयपुर।